Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जांपल नंबर 3। क्या कह रहा है, the list price of a frock is 220, मतलब एक फ्रॉक है और उस पर टैग लग रखा है 220 रुपीज का, और उस पर एक डिस्काउंट का टैग लगा हुआ है कि इस पर 20% का आपको डिस्काउंट दे देंगे भाई साहब। अपन गए लपक के लेने के लिए। Is announce on sale, what is the amount on of discount क्या होगा एंड इट्स सेल प्राइस। ध्यान देना, एक्चुअल में मैं जो डिस्काउंट होता है, आ, चलो एक काम करते हैं, पहले तो एक सेकेंड, पहले तो हम मान लेते हैं, लेट कर लो। देखो आ, मुझे जो सेल प्राइस है वो तो पता है, आ, मुझे डिस्काउंट परसेंट नहीं पता, मुझे मार्क्ड प्राइस नहीं पता है ना, वो सॉरी मुझे मार्क्ड प्राइस पता है, ठीक है, सेल प्राइस नहीं पता है मुझे। तो जो मेरे पास, इसको हटाओ, जो मार्क्ड प्राइस है ना वो है 220 रुपीज जो उस पर लगी हुई है ना। सेल प्राइस मतलब कितने पे बेचा मैंने ये मुझे पता नहीं, तो मैं मान लेता हूँ एक्स रुपीज में बेच दी मैंने उसको, ठीक है। डिस्काउंट कितना होगा पहले तो ये बताओ, डिस्काउंट एक्चुअल में क्या होता है, मार्क्ड प्राइस जो होती है उसमें से माइनस करना पड़ता है मुझे सेल प्राइस को। मार्क्ड प्राइस क्या है आपके पास 220, सेल प्राइस क्या है एक्स, इतने रुपीस में वो सेल हो जाएगी, ठीक है भाई। अब मैं डिस्काउंट परसेंटेज कैसे निकालता हूँ सर, ऊपर तो लिखते हैं हम डिस्काउंट, नीचे लिखते हैं हम मार्क्ड प्राइस और मल्टीप्लाई कर देते हैं 100 से। डिस्काउंट परसेंट आप देख लो 20% है तो लिख दें यहाँ पे 20%। डिस्काउंट एक्चुअल में कितने का हो रहा है, 220 माइनस एक्स रुपीज का। मार्क्ड प्राइस कितनी है आपके पास 220, और मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा 100। बताओ ये वाली चीज समझ में आई क्या? अब क्या करें, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इसको वहां भेजो, 20 मल्टीप्लाई 220 और 100 को भेज दो इसके नीचे, समझ रहे हो, क्रॉस मल्टीप्लाई ऊपर 100 नीचे, इक्वल्स टू में क्या बच गया, ओनली 220 माइनस एक्स बच गया। देखो ये 2 0 से ये 0 ये 0 कैंसिल आउट हो जाएंगे, बचेगा क्या आपके पास 2 multiply 22 equals to 220 minus x. इसको करोगे तो 44 equals to 220 minus x, x को इधर भेज दो पॉजिटिव का हो जाएगा और 220 माइनस 44 हो जाएगा। 220 में से 44 को लेस करो, देखो 220 में से 44 को लेस करो, 10 में से 4 गया 6, ये 1 हो गया, कैरी दो 11 हो जाएगा, 11 में से 4 गया तो कितना हो जाएगा 7 हो जाएगा आपके पास, यानी 176 एक्चुअल में उसकी सेल प्राइस थी, ठीक है। यानी कि उसकी सेल प्राइस कितनी आ गई आपके पास, जितने में बेचा उसको 176 रुपीज आ गई। पहली चीज ये निकल गई है ना। अब ये बोल रहा है अमाउंट ऑफ डिस्काउंट भी बताओ आप मुझे, है ना। अब हमने देखा था डिस्काउंट एक्चुअल में क्या होता है, marked price minus sale price. Marked price कितनी थी 220 और सेल प्राइस हमने एक्स मानी थी तो एक्स की 176 लिखना है आपको। तो 220 माइनस 176, कैरी दो 10 4, कैरी दो 1 से 11 4, क्लियर है, और ये हो गया 0, यानी 44 रुपीज का डिस्काउंट। ये हमने पहले निकाल लिया था क्या? नहीं नहीं नहीं, ठीक है, तो फोर्टी फोर रुपीज का एक्चुअल में डिस्काउंट दिया आपने और सेल प्राइस कितनी है आपके पास वन सेवन सिक्स। क्लियर हुआ यहाँ तक? चलिए, तो ये कंप्लीट हुआ एग्जाम्पल नंबर थ्री।